Hey guys, welcome back to Vikram tutorial. आज बायोलॉजी के सेशन में जैव विकास लेके आए हैं, यानी आज का सेशन होगा जैव विकास यानी Evolution. तो पहला क्वेश्चन है आज का है, समवृत्ति अंग क्या है? तो समवृत्ति अंग है चमगादड़ के पंख एवं तितली के पंख। ये क्या है? समवृत्ति अंग। समवृत्ति अंग को, को हम लोग को क्या कहते हैं, याद रखिएगा। और समजात अंग, समरूप अंग, ये सब आप डिटेल में यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डार्विनिज्म है। तो डार्विनिज्म क्या है? प्राकृतिक चयन, यानी प्राकृतिक चयन का सिद्धांत क्या है? डार्विनिज्म है। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। आगे और जितना भी हम आप लगा, लगातार वीडियो दिए हैं, बायोलॉजी का लगभग एक चैप्टर खाली आपका बाकी है और लगभग सब कंप्लीट कर चुके हैं। तो पूरा वीडियो को देखिए और सारे को इतना बार पढ़िए, इतना बार वीडियो को देख लीजिए कि आपके सारे क्वेश्चन आसानी से टैकल हो जाए। तो तीसरा है डार्विन का सिद्धांत था। तो डार्विन का सिद्धांत था प्राकृतिक चयनवाद, नेचुरल सिलेक्शन। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार, आर्कियोप्टेरिक्स किनका संयोजक था? आर्कियोप्टेरिक्स किसका संयोजक था? तो ये हो जाएगा सरीसृप एवं पक्षियों का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग प्लीज याद रखिएगा। आर्कियोप्टेरिक्स किसका संयोजक था? पक्षियों एवं सॉरी सरीसृपों एवं पक्षियों। आगे निम्नलिखित में से किस युग में कोई जीवन नहीं था? तो एजोइक काल में कोई जीवन नहीं था। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट होगा। और एजोइक, पॉलीजोइक ये सभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। मिसोजोइक ये सभी यहाँ पे आप देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे बराबर क्वेश्चन आते रहता है। उत्परिवर्तनवाद प्रस्तुत किया किसने? तो ये डीवरीज ने किया था, यानी म्यूटेशन थ्योरी किसने दिया था? डीवरीज ने। और आगे है ये आपका डिटेल भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। उत्परिवर्तन का कारण है, तो उत्परिवर्तन का कारण है क्रोमोसोम में परिवर्तन, जीन में परिवर्तन, डीएनए में परिवर्तन और उपयुक्त सभी, यानी उपयुक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, डायनासोर डायनासोरों का सुनहरा काल किस महाकल्प को कहते थे? अगर आप डिटेल पूरा देखें इसमें तो आपको पता ही हो, हो गया होगा कि मिसोजोइक काल जो है वो आपका डायनासोर का सुनहरा काल माना जाता है। आगे जीवन की उत्पत्ति किस महाकल्प में हुई? तो जीवन की उत्पत्ति किस महाकाल में हुई बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीकैम्बियन, ठीक है, प्रीकैम्बियन याद रखिएगा, जीवन की उत्पत्ति इस महाकल्प में हुई। आगे है आपका आधुनिक मानव की अभिनव पूर्वज कौन थे? तो आधुनिक मानव के अभिनव पूर्वज थे क्रोमैग्नन मानव। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन, बराबर ये पूछा भी गया है, ठीक है। मानव की उत्पत्ति किस युग में हुई? तो मानव की उत्पत्ति आपका प्लायोसिन युग में हुई, ठीक है, प्लायोसिन युग में मानव की उत्पत्ति प्लायोसिन युग में हुई।
आगे है, चट्टानों पर रंगीन चित्रकारी सर्वप्रथम किसने की? तो ये हो जाएगा नियंडरथल मानव। ये नियंडरथल मानव जो है चट्टानों पर रंगीन चित्रकारी सर्वप्रथम ये किए थे, ठीक है। आगे यहाँ पे आप डिटेल इसका देख लीजिएगा थोड़ा सा, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आज का क्वेश्चन है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तेरह, मानव विकास कहाँ हुआ? तो मानव विकास सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो मध्य एशिया में, याद रखिएगा मध्य एशिया में, ठीक है। मानव विकास मध्य एशिया में शुरू हुआ है। और याद रखिएगा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। और एक चीज और बोले, जितना भी हम सेशन लाए हैं ना, सारे सेशन को अगर आप पूरा देखिएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा, समझिएगा और उसका नोट्स बनाइएगा, तो मुझे नहीं लगता है कि आपका बायोलॉजी का कोई भी क्वेश्चन छूट पाएगा। मैं से जितना भी ग्रुप डी के लिए चाहिए, रेलवे में, एसएससी में, जितने भी लगभग सभी का हम वीडियो बनाए हैं, तो पूरा वीडियो को देखिए, ठीक है। आगे है आपका निम्नलिखित में कौन आधुनिक मानव का सबसे निकट संबंधी है? तो ये हो जाएगा गोरिल्ला। गोरिल्ला क्या है, हो जाएगा सबसे निकट संबंधी हो जाएगा। आगे है आपका, आगे ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक लेखक कौन थे? तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के लेखक आपको पता ही होगा डार्विन। बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है ये ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, यानी आपका जीव का सिद्धांत जो है वो उत्पत्ति, ये आपका है किसने लिखा? तो डार्विन ने लिखा। जीवन की उत्पत्ति, देखिए यहाँ पे वही उसका हिंदी में लिख दिया, ठीक है। जीवन की उत्पत्ति यानी लाइफ का जो उत्पत्ति हुआ वो किसने लिखा? तो डार्विन ने लिखा। यानी देखिए यहाँ पे आपका ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, और यहाँ पे देखिए ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जीवन की उत्पत्ति को ही, ओ सॉरी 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 सॉरी, यहाँ ओरिजिन ऑफ स्पीसीज है और यहाँ पे जीवन की उत्पत्ति है। तो जीवन की उत्पत्ति नामक पुस्तक जो है वो लिखा ओपेरिन, तो और डार्विन भी ऑप्शन में है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा ओपेरिन। तो जीवन की उत्पत्ति आपका हो जाएगा ओपेरिन, और लाइफ का जो यानी हो जाएगा आपका क्या बोलते हैं, और स्पीसीज का जो उत्पत्ति हुआ वो किसके काल में किसने लिखा? वो लिखा डार्विन ने, ठीक है। निम्नलिखित प्राइमेट में मनुष्य का निकट संबंधी कौन है? तो ये हो जाएगा गोरिल्ला। गोरिल्ला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चमगादड़ एवं टिड्डे एवं कबूतर के पंख होते हैं, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा समरूप। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सरीसृपों का युग जो है वो क्या है? आपको पहले ही बता दिया गया है, मिसोजोइक महाकल्प। तितली पक्षी और चमगादड़ के पंख कैसे होते हैं? तो समवृत्ति अंग। क्या हो जाएगा आंसर? समवृत्ति अंग। आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन दिवस कब मनाया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ओजोन दिवस मनाया था सोलह सितंबर को, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। और कुष्ठ निवारण ये सब देखिए तीस जनवरी को मनाया जाता है। एक क्षेत्र के पर्वतारोहण के समयांतर क्रमबद्ध परिवर्तन को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं अनुक्रमण, सक्सेशन, ठीक है। भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट है श्वेत क्रांति के जनक भारत में तो है वी कुरियन. याद रखिएगा वी कुरियन भारत में श्वेत क्रांति के जनक कहलाते हैं। और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कृषि जो है हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, ठीक है। देखिए जस्ट पूछा भी गया है, भारत हरित क्रांति के जनक किसे बनाया था? तो ये एम एस स्वामीनाथन, याद रखिएगा। और बोरलॉग है पूरा विश्व का, ठीक है।
मनुष्य किसके द्वारा जीवमंडल में पारिस्थितिक संतुलन बनाए रख सकता है? तो हो जाएगा जीवों के सापेक्ष संख्या के सूक्ष्म संतुलन को समझना, ये होगा इसका करेक्ट आंसर। उन, वन उन्मूलन से तो खत्म हो जाएगा ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला भी याद रखिएगा। विलीन जीवों का सूक्ष्म जैविक उपयोग निष्पादित किया जा सकता है, तो ये हो जाएगा ऑक्सीकरण द्वारा, ऑक्सीकरण, ठीक है। सामान्यतः किसी विनिर्दिष्ट जैविक तंत्र का घटक न माने जाने वाले किसी विदेशी यौगिक को क्या कहा जाता है? तो हो जाएगा जीनोबायोटिक्स। क्या हो जाएगा? जीनोबायोटिक्स। सामान्यतः किसी विनिर्दिष्ट जैविक तंत्र का घटक न माने जाने वाले किसी विदेशी यौगिक को कहते हैं जीनोबायोटिक्स। आगे है शब्द जीवमंडल से आशय है, तो ये हो जाएगा पृथ्वी के गिर्द मृदा, जल और वायु का क्षेत्र जो वनस्पति जात तथा प्राणी जात का समर्थन करने में सक्षम है, वो हो जाएगा जीवमंडल, याद रखिएगा। किसी नदी में मछलियों का न होना किस बात का सूचक है? किसी नदी में मछलियों का न होना इस बात का सूचक है कि निम्नीकरण का क्षेत्र, याद रखिएगा, निम्नीकरण का क्षेत्र, जोन ऑफ डिग्रेडेशन। आगे है मरुस्थली के, मरुस्थल के जानवर ग्रीष्म ऋतु में लंबी निद्रा में चले जाते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं ग्रीष्म निष्क्रियता, ऑस्टिवेशन, ठीक है। ग्रीष्म ऋतु में क्या होता है? ग्रीष्म निष्क्रियता, इसको अंग्रेजी में याद रखिए ऑस्टिवेशन। और जब सर्दी होगा तो हाइबरनेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ऊंट का कुकुड़ डैश ऊतक से बना जो ऑक्सीकृत होने पर जल उपलब्ध कराता है, तो हो जाएगा वसामय, यानी ऊंट का जो कुकुड़ है वो वसामय ऊतक से बना होता है जो ऑक्सीकरण जल उपलब्ध कराता है। तो ऊंट का बारे में पता ही, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खतरनाक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पी ए एच के उपापचयी मध्यवर्ती होते हैं अत्यंत, तो क्या हो जाएगा? कैंसर जनी, विरूपक विरूप जननिक और उत्परिवर्तन जनी, ठीक है। पल्मोनरी एरियल हाइपरटेंशन जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, पीएच। निम्न में कौन सा समजात अंग है? तो समजात अंग है घोड़े और आदमी के अग्रपाद, ये समजात अंग है। देखिए समजात अंग, समरूप अंग, ये सब आप लोग ध्यान दीजिएगा, थोड़ा समझ के पढ़िएगा, ठीक है, अदरवाइज गलती ही होने की संभावना होता है और मुझे आता नहीं, अदरवाइज मैं सारे चीजों को और भी बेहतर ढंग से समझा पाता। चलिए, स्पर्श रोम किसके शरीर में पाया जाता है? तो स्पर्श रोम पाया जाता है कीट में। किसमें पाया जाता है? कीट में पाया जाता है स्पर्श रोम। पक्षी और चमगादड़ अच्छा उड़ते हैं, चमगादड़ पक्षी से भिन्न है, किसके कारण? तो मध्यपट यानी डायाफ्राम के कारण, ठीक है, डायाफ्राम के कारण। प्रयोग और अप्रयोग का कानून कि इनके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, तो लेमार्क के द्वारा। प्रयोग और अनुप्रयोग का कानून लेमार्क के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में। सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में पाई जाती है। और ऑप्शन को जरूर देखिएगा क्योंकि ऑप्शन यही सब रहेगा वहां पे भी। एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारण करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? तो पारिस्थितिकीय पदछाप कहते हैं। क्या कहते हैं? पारिस्थितिक पदछाप, ध्यान रखिएगा, ठीक है। जीव विज्ञान की वह शाखा कौन सी है जो विलुप्त जीवों से संबंधित है? तो हो जाएगा पराग, पराग, पराग अणु जीव विज्ञान, पराग अणु विज्ञान, जिसको कहते हैं परागाणु विज्ञान। जैव विविधता क्या है? तो जैव विविधता क्या है? तो एक वन में बहुत प्रकार के पेड़ पौधे और प्राणी जात को क्या कहते हैं? जैव विविधता। मनुष्य के शरीर में निष्क्रियता अंगों का समूह है, तो ये कौन हो जाएगा? तो इसका आंसर होगा निमेशक पटल, कृमि रूप परिशोषिका, कर्णपेशियां, कॉकिक्स कॉकिक्स अस्थि, ये सारा इसका आंसर हो जाएगा निष्क्रिय अंग का समूह। आगे क्वेश्चन नंबर 42, पेलियंटोलॉजी का किसका अध्ययन है? पेलियंटोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, जीवाश्मों का अध्ययन है। हम जितना भी इंपॉर्टेंट होगा ना सारा हम बोल भी देंगे, ठीक है। तो पेलियंटोलॉजी अध्ययन है जीवाश्मों का। श्वेत क्रांति नाम संबंधित है, श्वेत क्रांति आपको पता ही होगा, इसमें आता है वर्गीज कुरियन, ठीक है। वर्गीज कुरियन जो है तो श्वेत क्रांति, जिसको दूध की क्रांति माना गया है, ठीक है, उसे हम लोग श्वेत क्रांति कहते हैं या ऑपरेशन फ्लड कहते हैं। प्राचीन काल के जानवरों, पौधों और अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन को का अध्ययनों का विज्ञान, विज्ञान क्या है? तो वो है जी जीवाश्म विज्ञान, पेलियंटोलॉजी। और यहाँ पे इसका डिटेल आप देख सकते हैं जो ऑप्शन में दिया हुआ है। पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कहते हैं ऑर्निथोलॉजी। और इंडियन बर्ड जो है वो सालिम अली द्वारा लिखा गया था, ये पता ही है आपको, इंडियन बर्ड सालिम अली द्वारा लिखा गया। विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन द्वारा प्रस्तावित किया गया था। आगे बढ़ते हैं, ऑन्कोलॉजी किस बीमारी के उप-, उपचार से संबंधित है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कैंसर या कर्क रोग जिसको कहते हैं उसे ऑन्कोलॉजी वो संबंधित है। आगे आगे देखते हैं किस प्राणी के जीनोम को नवंबर में प्रकाशित किया गया था जो 10 वर्ष तक बिना भोजन पानी के जीवित रह सकता है और मॉस मांस पिगलेट के रूप में भी जाना जाता है, तो वो हो जाएगा टार्टिग्रेड। क्या हो जाएगा? टार्डिग्रेड, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे इसका डिटेल भी हम सारा लगभग जिसमें है वो दिखा ही देते हैं आप लोग को। Question number fifty nine, fifty nine बोला किसे व्यवहारिक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है? तो विल्हेम वुंट, ठीक है, विल्हेम वुंट बोलते हैं। तो व्यवहारिक मनोविज्ञान का जनक विल्हेम वुंट। आगे बढ़ता है, डैश की अवधारणा अंधविश्वास भरी मान्यताओं पर आधारित है, तो ये हो जाएगा सांप और सीढ़ी। ये क्या है? सांप और सीढ़ी अवधारणा विश्वास भरी मान्यताओं पर आधारित है। आगे निम्नलिखित को एक उचित अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, तो ये हो जाएगा आपका पहले ए बी सी डी लगातार है, उत्परिवर्तन, जननात्मक विलगन, प्राकृतिक चयन और विकास, ये आपका उचित अनुक्रम है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं इसका। जीवन की उत्पत्ति के बारे में ओपेरिन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ये जाएगा रासायनिक विकास, आंसर हो जाएगा रासायनिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रजातियों की व्यक्तिगत संख्या को बनाए रखने और उनके विलोपन को रोकने के लिए निम्नलिखित में कौन सा आवश्यक है? तो हो जाएगा सबसन। क्या हो जाएगा इसका आंसर? सबसन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं और धीरे धीरे सब चीज हम लगभग कंप्लीट कर दिए और कम समय में देखिए कितना ज्यादा क्वेश्चन आपको सॉल्व करवा दिए, फिर भी आप लोग क्या करते हैं, वीडियो को नहीं देखते हैं, ये गलत बात है।
वैसे अंग जिनकी मौलिक संरचना तो एक समान होती है परंतु उनके द्वारा किए जाने वाला कार्य भिन्न होता है, उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं समजात अंग। समजात अंग के बारे में यहाँ पे आपको पूरा डिटेल भी देख सकते हैं। मनुष्य में लगभग सौ अवशेषी अंग पाए जाते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। A type of reproduction in which a part of a plant body develops into a new individual is called vegetative propagation. आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से मत्स्य वर्ग की विशेषता क्या नहीं है? तो ये हो जाएगा आपका डी नंबर, स्यूडो कॉलम की उपस्थिति, बाकी ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट है, जैविक खेती के संवर्धन के लिए किस राज्य सरकार ने शून्य बजट प्राकृतिक कृषि की योजना की शुरुआत की? जेड बी एन एफ। तो ये आंसर होगा आंध्र प्रदेश, इसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश। डैश समरूप अंग है, तो डैश समरूप अंग है लॉबस्टर की पूंछ और वेल का फाल, ये क्या हो जाएगा? समरूप अंग, लॉबस्टर की पूंछ और वेल का फाल। आगे बढ़ते हैं, प्रजातियों में डैश जीवित रहने का लाभ प्रदान कर सकता है अथवा केवल अनुवांशिक क्रम में योगदान प्रदान कर सकता है, तो हो जाएगा परिवर्तन। क्या हो जाएगा आंसर? परिवर्तन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Dash is known as study of fossils, तभी जस्ट बता दिए हैं पेलियंटोलॉजी, इसको इंग्लिश में सिर्फ लिखा हुआ है, यानी जीवाश्मों का अध्ययन पेलियंटोलॉजी कहलाता है। आगे डैश उत्परिवर्तन म्यूटेशन अनुवांशिक नहीं होता है, तो दैहिक उत्परिवर्तन म्यूट दैहिक उत्परिवर्तन अनुवांशिक नहीं होता है, यहाँ पे इसका देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में एक और चैप्टर बचा हुआ बायोलॉजी के अंदर में, उसको कंप्लीट करके हम लगातार वीडियो ला ही रहे हैं, तो आप लोग देखते रहें और कंटिन्यू देखें, एक ही चीज़ को देखें, दूसरे चैनल को देखने से आपको कोई फायदा नहीं है, बल्कि हमारे चैनल को कंटिन्यू देखें तो आपको सफलता जरूर हाथ लगेगी। Thank you very much.